सफेद कपडों को सफेद रखना एक नाइट मैट से कम नहीं है न और घर्मियों में तो धूल, मिट्टी और पसिने से कपडों पर डाग लग जाते हैं जो की कड़ी मेहनत करने के बाद भी नहीं चाते और इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे टिप्स और तरीके बताएंगे जो आप अपने आप भी कर सकते हैं पर दोस्तों अब शुरू करने से पहले हमारे चानल सी लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आसकाई गुरू को सब्स्राइब करना ना वाइट कपड़ों को लेमन या होट बॉल्ड लेमन जूस में एक घंटा सोक करने से आपको अच्छे रिजल्स मिलेंगे आप चाहे तो आपके रेगुलर वाइट साइकल में लेमन जूस एड़ करने से ग्रेट रिजल्स अचीव कर सकते हैं ब्राइट इन विद पावर एक बार आपके वाइट कपड़े फ्रेशली वॉश्ड और वेट हो तब ही आपका ड्राइर साइकल को सकिप करें उसके बज़ए उन कपड़ों को धूप में डालें ताकि नैच्रल हीट से वो कपड़े ड्राइ हो According to Keeper of the Home, Sun आपके वाइट कपड़ों को bleach करता है और bleach की smell भी रखता है Add White Vinegar आप अपने वाइट कपड़ों को white रख सकते हो सिर्फ एक dose of white vinegar से Wash के time, white vinegar फैब्रिक को soften करता है फिर brightness और comfort भी लाता है Create a Baking Soda Soak आपके Baking Soda में homemade mixture of water add करने से आपके white कपड़ों को बिना और कोई additional edivities को washing machine में डाले इसके लिए आपको 4 liter of water में 1 cup of baking soda add करना है और फिर washing machine में डाल दीजिए जिससे सोक होने के बाद आपके कपड़े fresh और clean हो जाएंगे Try Dishwasher Soak एक और secret whitening tool है आपके kitchen में और वो है dishwasher soap According to apartment therapy, eco-friendly dishwasher detergent kitchen में whitening का काम करता है जो बहुत सारे DIY methods में भी बताया है Simply आपको इससे blend करना है और regular laundry detergent में add करना है wash के type Break out the aspirin Aspirin बहुत अच्छा होता है headaches और other body achs के लिए क्यूंकि वो breakdown करता है सब भी yellow stains को आप 5 aspirin को dissolve कीजे पानी में और आपके color stain clothes को soak करने रखिए और कुछ देर बाद washing machine में डाल दीचे और ध्यान दीजिए कि इसमें आप कोई और colored clothes add ना करे Try Whitening with Borex थोड़ा सा Borex increase कर सकता है effectiveness आपके usual laundry detergent से Borex add करने से थोड़ा ज्यादा effectively cleanliness और color नहीं लगता कहते हैं white कपडों से ज्यादा मुश्किल होता है उसका color या stain निकालना और उससे भी ज्यादा मुश्किल होता है कुछ महिने बाद उसका color fade होने से रोपना आपका sweater oil जली ही stain में convert हो जाता है और कभी-कभी तो आपके fabric में जाकर उस कपड़े का color भी डल दिखता है तो ये थे कुछ less toxic DIY solutions और शायद इन्हें यूज़ करने से आपके white कपड़े white ही रहेंगे और अगर आपके पास भी इससे जुड़ी और भी कुछ जानकारी है तो हमें comment section में ज़रूर बताइए और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे like, share and comment कीजे तो अगले वीडियो तक के लिए अलवेदा दोस्तो धन्यावाण